Hello everyone, welcome to Account Mantra. Let's make account easy and score full marks. Student, आज चैप्टर टू PARTNERSHIP FIRM हम लोग करने जा रहे हैं। मैं आपको बता दूँ कि ये चैप्टर बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और ये इम्पोर्टेंट इसलिए है क्योंकि जो मार्किंग स्कीम क्लास ट्वेल्थ की है, उस मार्किंग स्कीम के हिसाब से थर्टी से थर्टी फाइव नंबर्स का जो पेपर है वो PARTNERSHIP FIRM में से आता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है और हमने इसके एक एक पॉइंट्स को बहुत अच्छे ढंग से करना है क्योंकि हमारा एम है to score full marks. Student, हमने क्लास इलेवेंथ में बिजनेस स्टडीज के अंदर PARTNERSHIP के बारे में कुछ पढ़ा था और हमने पढ़ा था कि इंडियन PARTNERSHIP एक्ट 1932 से PARTNERSHIP गवर्न की जाती है और जो हमने डेफिनेशन वहाँ पढ़ी थी कि section four, section four of Indian PARTNERSHIP Act, Indian PARTNERSHIP Act 1932 ये हमें डेफिनेशन देता है जो डिफाइन करता है PARTNERSHIP को। ये PARTNERSHIP को डिफाइन करता है और PARTNERSHIP को क्या डिफाइन करता है, ये कहता है PARTNERSHIP, PARTNERSHIP is a relation, is a relation between persons, between persons, यहां पर्सन नहीं पर्सन्स है, persons who have agreed to share the profit, profit of a business carried by all or any of them, any of them acting for all. तो स्टूडेंट, ये डेफिनेशन अपने आप में एक कंप्लीट डेफिनेशन है। ये कंप्लीट डेफिनेशन इसलिए है क्योंकि PARTNERSHIP के सारे के सारे फीचर्स, सारे के सारे फीचर्स इसमें, इस डेफिनेशन में आ जाते हैं, इस डेफिनेशन में कवर हो जाते हैं। मैं आपको बताता हूँ PARTNERSHIP के जो फीचर्स हैं, मैं अभी आपको अंडरलाइन करवाता हूँ, उसके बाद PARTNERSHIP के जितने फीचर्स हैं वो हम सब लोग मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा। Is a relation, is a relation between persons, between persons, इसमें एस देखिएगा, एस प्लूरल है, we have who have agreed, agreed to share the profits of a business carried on by all और any of them acting for all. तो ये इसके अंदर फीचर्स है इसके अंदर PARTNERSHIP के, जो मैंने आपको अंडरलाइन करवाए हैं। अब मैं वन बाय वन इनको लेता हूं और इनको एक्सप्लेन करता हूं। फीचर्स ऑफ, ऑफ PARTNERSHIP, तो पहला फीचर इसमें क्या है? इसमें पहला फीचर है इसके अंदर जो मैंने बताया आपको अंडरलाइन करवाया था, पर्सन्स। पर्सन्स, यहां पर्सन्स का मतलब क्या है? पर्सन्स का मतलब यह है कि ये एक प्लूरल है, यहां एक से ज्यादा, एक से ज्यादा, दो या दो से ज्यादा पर्सन जो है वो PARTNERSHIP बनाते हैं। जो हमने देखा था पहले कि ये, ये हमारा एक पर्सन है, ये तो क्या है, ये सोल है। और PARTNERSHIP के अंदर क्या होता है? PARTNERSHIP में अंदर एक से ज्यादा, एक से ज्यादा पर्सन होते हैं, वो जो एक से ज्यादा पर्सन होते हैं वो PARTNERSHIP बनाते हैं। ठीक है स्टूडेंट, ये है हमारा, ये तो हमने बताया था सोल प्रोप्राइटरशिप, ये है हमारी PARTNERSHIP। अब हम जरा जानते हैं कि इसमें हमने ये तो देख लिया कि इसमें मिनिमम दो पर्सन होते हैं, दो पर्सन होते हैं। अब इसमें मिनिमम ये मैक्सिमम कितने होते हैं? कोई स्टूडेंट मुझे बताएगा कि इसमें कितने, कितने पर्सन मैक्सिमम होते हैं? इसमें जो मैक्सिमम पर्सन है वो कंपनीज एक्ट 2013 में डिफाइन किए गए हैं और ये मैक्सिमम पर्सन है 50, 50 मिनिमम दो, मैक्सिमम 50 पर्सन से PARTNERSHIP फर्म बनती है। कंपनीज एक्ट 2013 में जो अमेंडमेंट आया था 2014 के अंदर, उस अमेंडमेंट ने जो इनिशियल हंड्रेड, हंड्रेड, पार्टनर्स की लिमिट थी उसको रिड्यूस करके 50 तक कर दिया था। तो पहला फीचर तो क्या हो गया, it's a, it's a relation between two और more person maximum up to 50। दूसरा फीचर्स क्या है, एग्रीमेंट।
Agreement, agreed, agreement, that means in persons के बीच में कोई एग्रीमेंट होना चाहिए। एग्रीमेंट क्या हो सकता है? एग्रीमेंट हमारा ओरल भी हो सकता है और रिटर्न भी हो सकता है। ओरल एग्रीमेंट का मतलब है स्टूडेंट्स, जहां दो या दो से ज्यादा लोग मिले, उन्होंने आपस में बातचीत की कि हमें एक PARTNERSHIP फर्म खोलनी है जिसका नाम एबीसी होगा, उस PARTNERSHIP के अंदर हम, अ, बिजनेस करेंगे और उस बिजनेस का जो प्रॉफिट है वो हम लोग इस रेशो में एक्स वाई जेड रेशो में शेयर करेंगे। और आपस में उन्होंने डिसाइड कर ली टर्म्स एंड कंडीशंस कि हम लोग इसको इस तरह से PARTNERSHIP को जो है चलाएंगे, जिसके अंदर से मिस्टर ए है वो सारे बिजनेस को देखेंगे। मतलब ओरली इन लोगों ने आपस में, आपस में केवल बातचीत करके ही तो डिसाइड कर लिया PARTNERSHIP करने का, ठीक है। तो ये भी PARTNERSHIP के अंदर अलाउड है, लेकिन बेटर रहता है कि उसको एक रिटर्न फॉर्म के अंदर रिड्यूस किया जाए। और रिटर्न का मतलब ये है कि जितनी भी टर्म्स एंड कंडीशंस हम बता रहे हैं वो सारी की सारी राइटिंग में रिड्यूस की जाए। जब ये रिटर्न फॉर्म में रिड्यूस की जाती है तो ये एक PARTNERSHIP डीड, PARTNERSHIP डीड होती है। उस PARTNERSHIP डीड के अंदर बिजनेस को चलाने की सारी के सारी कंडीशंस ये पार्टनर्स आपस में रिड्यूस कर लेते हैं, राइटिंग में डाल देते हैं, ये जरूरी होती है। और एक चीज मैं आपको और जरूर बता दूं, क्योंकि ये एग्रीमेंट है तो इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872 के हिसाब से किसी भी कॉन्ट्रैक्ट को, किसी भी एग्रीमेंट को एंटर करने के लिए क्या चाहिए होता है, एक जो पर्सन उस कॉन्ट्रैक्ट को एग्री कर रहे हैं, उस कॉन्ट्रैक्ट के अंदर एंटर हो रहे हैं, वो माइनर नहीं होने चाहिए, वो अनसाउंड माइंड के नहीं होने चाहिए, वो किसी भी एक्ट के द्वारा कन्विक्टेड ना हो, मतलब अनलॉफुल पर्सन नहीं होना चाहिए। ये एग्रीमेंट की कंडीशंस हैं एग्रीमेंट करने के हिसाब से, ठीक है। तीसरा पॉइंट है student, share of profit. Share of profit student, जब पार्टनर्स आपस के अंदर, जब पार्टनर्स आपस के अंदर मिले हैं और उन्होंने डिसाइड किया कि हम लोग बिजनेस करना है, तो यूजुअली क्या होता है, बिजनेस हम लोग जो करते हैं वो पैसा कमाने के लिए करते हैं, प्रॉफिट के लिए करते हैं। तो यहाँ पे जिन लोगों ने इस PARTNERSHIP फर्म को फॉर्म किया है वो आपस में डिसाइड कर लेते हैं कि यहाँ पे हमने जो प्रॉफिट आएगा वो इस रेशो में आपस में डिस्ट्रीब्यूट कर लेंगे। इसे कहते हैं शेयर ऑफ़ प्रॉफिट। लेकिन जब बिज़नेस करते हैं तो बिज़नेस में शेयर ऑफ़ प्रॉफिट और लॉस भी होता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो स्टूडेंट यहाँ पे हम लिखा गया है टर्म्स यूज के लिए शेयर ऑफ़ प्रॉफिट। तो इसका मतलब यहाँ ना मैं आपको क्लियर बता दूँ कि PARTNERSHIP फर्म्स के अंदर ऐसा भी हो सकता है, जो मैं आपको कंडीशन बता रहा हूं, आप मेरे को बताइएगा कि क्या ये हो सकता है। जैसे ये मिस्टर ए है, ये मिस्टर बी है, ये मिस्टर सी है। इन लोगों ने आपस में डिसाइड किया कि मिस्टर ए को 50 परसेंट, मिस्टर बी को 40 परसेंट और मिस्टर सी को 10 परसेंट शेयर ऑफ़ प्रॉफिट मिलेगा। लेकिन इन केस ऑफ़ लॉस, अगर फर्म को लॉस होता है तो मिस्टर ए 50 परसेंट ये प्रॉफिट शेयर का रेशो है और ये लॉस का है। मिस्टर ए 50 परसेंट और मिस्टर बी 50 परसेंट शेयर को लॉस को शेयर करेंगे और मिस्टर सी को कोई भी लॉस का शेयर नहीं करना पड़ेगा। क्या ये पॉसिबल है? जी हाँ, बिल्कुल पॉसिबल है, क्योंकि PARTNERSHIP एक्ट के अंदर ये क्लियर है कि पार्टनर्स एग्री कर रहे हैं शेयर ऑफ़ प्रॉफिट के लिए, शेयर ऑफ़ लॉस के लिए नहीं। यहाँ ऐसा एग्रीमेंट हो सकता है जिसमें कोई एक या दो या दो से ज्यादा पार्टनर्स उसके अंदर शेयर ऑफ़ लॉस ना लें और शेयर ऑफ़ लॉस जो है वो दूसरे पार्टनर्स आपस के अंदर ले लें। ये इसका बहुत बढ़िया फीचर्स है। इसके अलावा स्टूडेंट जो PARTNERSHIP के अंदर फीचर्स है वो PARTNERSHIP का फीचर है लॉफुल बिजनेस का। मैंने बताया आपको कि they have agreed to start a business, they are agreed to, they are agreed for a business. तो यहाँ बिजनेस क्या है? बिजनेस तो कुछ भी हो सकता है, इलीगल एक्टिविटीज का भी बिजनेस हो सकता है, चरस गांजा बेचने का बिजनेस भी हो सकता है, या इसी तरह की कोई और अनलॉफुल एक्टिविटीज उसका बिजनेस भी लोग डिसाइड कर सकते हैं, आपस में पर्सन से ना डिसाइड कर सकते हैं कि हमें ये बिजनेस करना है। तो क्या वो कर सकते हैं? जी नहीं, बिल्कुल नहीं। जब हम लोग PARTNERSHIP की बात कर रहे हैं तो यहाँ PARTNERSHIP में जो हमें एक चीज का ध्यान रखना है वो ये है कि वो केवल लॉफुल बिजनेस जो है उसी के अंदर ही आपस में डिसाइड करके लॉफुल बिजनेस को कर सकते हैं। इसका अगला फीचर है म्यूचुअल एजेंसी।
म्यूचुअल एजेंसी। म्यूचुअल एजेंसी को आप समझ लें। म्यूचुअल एजेंसी में मैंने आपको लिखवाया था business carried on by all और any of them acting for all. ठीक है स्टूडेंट, इसका क्या मतलब है? कैरिड ऑन बाय ऑल और any of them acting for all. इसका मतलब जो ना ये है स्टूडेंट्स कि जो जिन लोगों ने ये डिसाइड किया है कि हमें PARTNERSHIP चलानी है, वो PARTNERSHIP, वो PARTNERSHIP में एग्री करके बिजनेस को चलाते हैं। पर ये जो बिजनेस की एक्टिविटीज हैं, इस बिजनेस की एक्टिविटीज को सारे के सारे लोग मिलकर आपस में चला सकते हैं और वो किसी को एक अपना एजेंट भी या किसी एक पार्टनर को वो अथॉरिटी भी जरा दे के और कह सकते हैं कि वो उनके बिहाफ के ऊपर एक्ट करके उन बिजनेस को चला सकता है और जो उसके एक्ट होंगे, जो भी काम वो करेगा, वो सभी पार्टनर्स को मान्य होंगे, सभी पार्टनर्स को बाइंड करेंगे। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे मैं कहूँगा प्रिंसिपल और एजेंट की रिलेशनशिप है। प्रिंसिपल और एजेंट की रिलेशनशिप है। प्रिंसिपल और एजेंट की रिलेशनशिप क्या होती है? प्रिंसिपल और एजेंट का मतलब प्रिंसिपल एक तरह का ओनर हो गया और एजेंट जिससे वो अपने काम करवा रहा है। तो इसका मतलब यह है कि अगर हमारे पास ए, बी, सी और डी चार पार्टनर्स हैं और उन चार पार्टनर्स में मान लीजिए बी, बी की तबीयत ठीक नहीं है, तो बी ए को कह सकता है कि आप उसके बिहाफ के ऊपर डिसीजन ले लें बिजनेस का और, और वो डिसीजन उनको मान्य होगा। तो इस टाइप से एक म्यूचुअल एजेंसी के थ्रू वो आपस में बिजनेस को, जो बिजनेस उन्होंने लिया है उस बिजनेस को चलाते हैं और इसे कहते हैं प्रिंसिपल एजेंट या म्यूचुअल एजेंसी बिजनेस, जिसके अंदर मैंने बताया आपको business is carried on by all और any of them acting for all. ठीक है स्टूडेंट्स, ये तो है PARTNERSHIP के फीचर्स। अब हम आते हैं rights of partners. PARTNERSHIP act के अंदर कुछ राइट्स भी पार्टनर्स को दी जाती हैं। तो स्टूडेंट, जो राइट्स है पार्टनर्स की, मैं अब आपको एक्सप्लेन करता हूँ। Every partner has a right to share profit in agreed ratio. Share profit in, in agreed ratio. मैंने बताया कि पार्टनर्स पार्टनर्स आपस में डिसाइड करते हैं कि जो प्रॉफिट आएगा फर्म्स का वो किस रेशो में शेयर करेंगे। तो हर पार्टनर्स के पास एक राइट होती है कि वो प्रॉफिट के अंदर जो फर्म का प्रॉफिट है उसमें शेयर करे। दूसरी राइट है उसके अंदर to take part in the business of the to take part in the business of the firm, business of the firm और management of the management of the firm. इसका मतलब यह है कि फर्म जो बिजनेस कर रही है उसके अंदर हर पार्टनर्स को राइट होती है कि वो अपनी बात, जो बिजनेस चलाने में अपनी बात रखनी है वो सब पार्टनर्स के सामने रखे और एक म्यूचुअल एग्रीमेंट के थ्रू उस बिजनेस को चलाया जाए। तो इसमें हर पा-, हर पार्टनर्स को एक राइट होती है कि जो बिजनेस फर्म का बिजनेस है उसके अंदर वो पार्टिसिपेट कर सके। तीसरी राइट जो है वो है right to be consulted, right to be consulted. इसका मतलब ये है स्टूडेंट कि ऐसा नहीं है कि मान लीजिए चार पार्टनर्स है फर्म के अंदर, उसमें तीन पार्टनर्स मान लीजिए मेजोरिटी से कोई डिसीजन लेके और उस काम को कर दें कि हमने जो ना इस काम को कर दिया, और उसमें जो चौथा पार्टनर्स है उससे कोई राइट ना ले, उससे कोई बात ना करें, उससे कोई, उसे कोई कंसल्ट ना करे, तो वो जो एक्टिविटीज है वो अल्ट्रा वायरस है, वो एक्टिविटीज वैलिड नहीं है। PARTNERSHIP के अंदर कोई मेजोरिटी डिसीजन नहीं होता। हर पार्टनर्स को एक राइट है कि वो जो भी एक्टिविटीज है फर्म की उसके अंदर उसको भी कंसल्ट किया जाए। ठीक है स्टूडेंट। और उसके बाद जो अगले राइट है, right to inspect business books of accounts, right to inspect books of accounts. मैंने बताया था स्टूडेंट आपको कि म्यूचुअल एजेंसी के अंदर ऐसा हो सकता है कि एक पार्टनर कह दे कि हाँ जी मेरे बदले मेरे बिहाफ के ऊपर पार्टनर बी रिप्रेजेंट करेगा और पार्टनर बी के जो एक्ट है वो मेरे को मान्य होंगे, पर ये सब तो बिल्कुल ठीक है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि जो पार्टनर जिसने ये राइट्स दी है वो फर्म के बुक्स ऑफ अकाउंट्स उनको इंस्पेक्ट नहीं कर सकता, उनको वेरीफाई नहीं कर सकता, उनको देख नहीं सकता कि जो बिजनेस जरा चल रहा है वो सही ढंग से चल रहा है या नहीं चल रहा। ये हर पार्टनर की राइट है कि वो किसी भी वक्त बिजनेस आवर्स के अंदर आकर फर्म के बुक्स ऑफ अकाउंट्स को इंस्पेक्ट कर सके और वेरीफाई कर सके। अगली जो राइट है right to retire. Student, partners को ये राइट होती है कि वो as per terms of the agreement business से रिटायर हो सके या सभी पार्टनर्स के जो बाकी सब पार्टनर्स हैं उनकी कंसल्टेंसी के हिसाब से, उनकी रजामंदी के हिसाब से जब चाहे वो रिटायरमेंट PARTNERSHIP से ले सके। तो ये राइट पार्टनर्स के पास, हर पार्टनर्स के पास होती है। जो अगली राइट है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट राइट है, वो क्या है? Right to disallow, disallow admission of new partner. Student, इस चीज को बहुत बहुत गौर से सुनिएगा और समझिएगा। Right to disallow admission of new partners का मतलब क्या है स्टूडेंट? इसका मतलब यह है कि हर पार्टनर्स के पास राइट होती है कि वो फर्म के अंदर अगर कोई नया पार्टनर्स ज्वाइन करना चाह रहा है तो उसके एडमिशन को डिनाई कर सके। देखिए, वैसे तो जहां भी हम बात करते हैं एक मेजोरिटी रूल की बात करते हैं, तो क्या मेजोरिटी रूल यहां भी चलता है? मैं आपको एक बता दूं, मान लीजिए एक फर्म है, फर्म है, फर्म में 30 पार्टनर हैं और 30 पार्टनर्स कहते हैं, 30 में से 29 पार्टनर्स मेजोरिटी, मैं यहां लिख देता हूं, मेजोरिटी पार्टनर कहते हैं, मेजोरिटी पार्टनर कहते हैं कि mister X, mister X to be admitted as, as new partner. ठीक है, उन्होंने कहा कि mister X to be admitted as new partners, but एक माइनॉरिटी के अंदर, माइनॉरिटी में एक ही पार्टनर है, वो ये कहता है ये अगेंस्ट है इस रेजोल्यूशन के, इस, इस डिसीजन के कि mister X to be admitted as new partners, और वो अपनी सहमति नहीं देता है। तो क्या मेजोरिटी रूल के हिसाब से मिस्टर एक्स एडमिट किया जा सकता है PARTNERSHIP फर्म के अंदर? यहां मैं आपको बता दूं कि मिस्टर एक्स किसी भी हालत में as a new partner admit नहीं किए जा सकते।
और हर पार्टनर्स को एवन ए सिंगल पार्टनर्स को भी ये राइट है कि वो नए पार्टनर्स को एडमिट होने से डिनाई कर सके। तो ये जो मैंने आपको बताई है, ये इंपॉर्टेंट राइट्स हैं पार्टनर्स की। अब हम लोग जना, हमने क्या पढ़ा? हमने पढ़ा कि फीचर्स क्या हैं पार्टनर्स के, हमने पढ़ा राइट्स क्या हैं पार्टनर्स के, और मैंने उसके अंदर फीचर्स के अंदर आपको बताया था कि एक इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट होता है दैट इज़ PARTNERSHIP डीड जिस PARTNERSHIP डीड के अंदर सारे के सारे टर्म्स एंड कंडीशंस राइटिंग में रिड्यूस की जाती हैं, जिसके बेसिस के ऊपर PARTNERSHIP चलती है। ठीक है स्टूडेंट, ये PARTNERSHIP डीड एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है पार्टनर्स को PARTNERSHIP को चलाने का। वो हम लोग नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। स्टूडेंट, आपको वीडियो कैसी लग रही है आप मुझे प्लीज़ कमेंट करके जना बताइएगा। हम आगे ही ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोस लेके आते रहेंगे। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप प्लीज़ इसे लाइक, सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और जो आपके कमेंट्स हैं वो आप ज़रूर मुझे अपनी बातें कमेंट्स के थ्रू पहुंचाइए। Thank you very much students.